कहानी की शुरुआत में हम दो लड़कियों को पार्टी से लौटते हुए देखते हैं। वो अब भी पार्टी पर चर्चा कर रही होती हैं और बातें करते करते सड़क के एक ऐसे मोड़ पर पहुंच जाती हैं जहां से उनके घर के रास्ते अलग होने वाले थे। मरून ड्रेस वाली लड़की जिस सड़क पर जाने वाली थी वो रात में सुनसान रहती थी। उसकी सहेली उसे चेतावनी देती है, जो उसकी सहेली मजाक में टाल देती है। बैंगनी ड्रेस वाली लड़की जैसे ही अपने घर के पास पहुंचती है, उसे पीछे गार्बेज ड्रम्स हिलने की आवाज आती है। उसे लगता है कि उसकी सहेली अब भी उसकी टांग खींच रही है, लेकिन जैसे ही वो ड्रम्स के पास जाती है उसे अपनी सहेली के सैंडल्स नजर आते हैं और फिर उसकी लाश जिसकी खोपड़ी खुली होती है। तभी झाड़ियों में से एक अजीब सा जीव निकल आता है। लड़की किसी तरह अपने घर में दाखिल होने में कामयाब हो जाती है। डायनासोर की आकृति वाला जीव लड़की के पीछे घर में घुस जाता है, जो मेज के नीचे छुपकर अपने आप को बचा लेती है। ऐसा वो लड़की सोचती है। बाहर निकलते ही वो जीव उसके पीछे खड़ा होता है और उसकी सहेली की तरह उसकी खोपड़ी भी खोल देता है। अचानक से हमें एक महिला नजर आती है जो अपने बेटे Adrian को उसकी बहन से मिलने के लिए कहती है। सहमा हुआ Adrian इनकार कर देता है, लेकिन उसकी माँ बताती है कि उसकी बहन के पास बहुत कम समय है। उसकी बहन कैली अपनी आखिरी सांसें गिन रही होती है और Adrian के हाथ मिलाने से पहले दम तोड़ देती है। अचानक से मरी हुई कैली उठ खड़ी होती है और उसके मुंह से सांप जैसी चीजें निकलती हैं। ये Adrian का बुरा सपना था जो उसे अक्सर आया करता था और कहानी पांच महीने पीछे आ चुकी थी। Adrian की बीवी उसे वापस बिस्तर में बुलाती है और बताती है कि ये उनके लिए बच्चा बनाने का सही समय है, लेकिन Adrian का सारा ध्यान अपनी रिसर्च में ही होता है। उसकी बीवी अपना प्रेगनेंसी किट उठाकर कचरे के डब्बे में फेंक देती है, जहां Adrian का पचहत्तरवां ट्रायल भी चला जाता है। Adrian एक साइंटिस्ट था जो अपनी पार्टनर के साथ एक पूंछ कटी बिल्ली पर प्रयोग कर रहा था। उनका प्रयोग उस बिल्ली की पूंछ को उगाना था, जिसका पचहत्तरवां ट्रायल उस सुबह ही फेल हुआ था। Adrian के बॉसेस के सब्र का बांध टूटता जा रहा था। Adrian की बीवी सोशल सर्विसेज के लिए काम करती है, जिन्हें एक स्कूल की बच्ची के साथ मारपीट करने की घटना की रिपोर्ट मिली है। Adrian की बीवी उसके घर तफ्तीश करने गई थी। लड़की की मां घर पर किसी भी तरह की हिंसा से इनकार कर देती है, जिसके खुद के हाथ पर सिगरेट से जलाने का निशान होता है, लेकिन मां बेटी की चुप्पी की वजह से वो कुछ नहीं कर पाती। Adrian का बॉस उन्हें बताता है कि उनकी रिसर्च को रद्द कर दिया गया है। Adrian अब चूहों पर काम करेगा और उसकी पार्टनर जेलीफिश पर। जेलीफिश को देखते ही Adrian को कैली की याद आ जाती है। दूसरी तरफ Adrian की बीवी उसे कांटेक्ट करने की कोशिश करती है, लेकिन उसकी आंसरिंग मशीन ही कॉल उठाती है। इतने समय साथ में काम करने की वजह से Adrian की पार्टनर उसे चाहने लगी थी, लेकिन Adrian उसे रोकने की कोशिश करता है। Adrian से बात ना होने के कारण उसकी बीवी भी उसके रिसर्च लैब में पहुंच जाती है। ना ना करते हुए भी Adrian और उसकी पार्टनर किस कर ही बैठते हैं।
जिसे उसकी बीवी देख लेती है, जो पहले से ही बहुत विचलित थी। एड्रियन की बीवी का नाम Sam होता है। एड्रियन उसके पीछे भागता है, लेकिन लैब से बाहर आते ही Sam का सर चकराने लगता है, उसका दिमाग फटने लगता है और वो चकराकर वहीं फुटपाथ पर गिर जाती है। हॉस्पिटल में पहुंचते ही उसे वेंटिलेटर पर डाल दिया जाता है। Sam कोमा में चली गई थी, जिसके लिए एड्रियन अपने आप को जिम्मेदार ठहराता है और वो Sam से वादा करता है कि वो उसे वापस कोमा से निकालकर होश में लाएगा और इसके लिए उसे अपने ट्रायल्स जारी रखने होंगे। उस बिल्ली की पूंछ को उगाना होगा। Sam के ब्रेन सेल्स डेड हो चुके थे, उन्हें फिर से जीवित करने के लिए ये ट्रायल जरूरी थी। एड्रियन लैब की बेसमेंट में ये ट्रायल्स करना चाहता है और इसके लिए अपनी पार्टनर की मदद मांगता है, जो तैयार हो जाती है। देखते ही देखते एक महीना गुजर जाता है, लेकिन कामयाबी उनके हाथ नहीं लगती। और फिर एक दिन एड्रियन के बॉस को उसकी खुफिया लैब और ट्रायल की खबर लग ही जाती है और वो ये खबर लैब के मालिक तक भी पहुंचा देता है। लैब का मालिक सिक्योरिटी ऑफिसर को उन पर नजर रखने के लिए कहता है, लेकिन एड्रियन और क्लोई की ट्रायल को रोकता नहीं। अब एड्रियन ने लैब से एक जेलीफिश भी चुरा ली थी। समय बीतता जाता है, Sam अब भी लाइफ सपोर्ट पर होती है और ट्रायल्स का कोई नतीजा नहीं निकलता। और फिर क्लोई एड्रियन को एक दिन गुड न्यूज देती है। उसे लगता है कि उसने उनका मिसिंग लिंक ढूंढ लिया है और वो सही होती है। बिल्ली स्नफी की पूंछ उगाती है। एड्रियन का मानना है कि उनकी खोज से इंसानी ऑर्गन्स बनाए जा सकते हैं। सिक्योरिटी ऑफिसर का कैमरा उनकी हर हरकत को देख रहा होता है। हॉस्पिटल पहुंचकर एड्रियन अपने लेटेस्ट ट्रायल का इंजेक्शन Sam को लगा देता है। बिल्ली पर तो प्रयोग सफल हो गया था, लेकिन Sam पर उसका कुछ खास असर दिखाई नहीं देता। एक हफ्ता बीत जाता है और एड्रियन क्लोई को बाहर इंतजार करने के लिए कहता है। आखिरकार एड्रियन हार मान लेता है और Sam का लाइफ सपोर्ट बंद कर देता है और कुछ ही देर में Sam दम तोड़ देती है। क्लोई एड्रियन को संतावना दे रही होती है जब Sam अपने कमरे से जिंदा बाहर निकल आती है। लाइफ सपोर्ट बंद होने पर एड्रियन की दवाई ने अपना असर दिखा दिया था। इसी दौरान वो विचित्र जीव एक डांसिंग कार वाले जोड़े पर हमला करता है। क्लोई ये खबर इंटरनेट पर देखती है और उसे पता चलता है कि पिछले हफ्ते में ऐसे चार हमले हुए हैं। ये सभी हमले क्लोई के घर के आसपास ही हुए थे और मारे जाने वाली लड़कियों का हुलिया काफी कुछ उससे मिलता था। क्लोई एड्रियन को फोन लगाकर Sam के बारे में पूछती है। वापस जीवित होने पर उसमें कुछ बदलाव तो नहीं आए थे। एड्रियन इसे उसका वहम बताता है। ठीक हो जाने पर Sam अपने काम पर वापस चली जाती है, और एक बार फिर से उसी परिवार के पास जाती है जहां औरत के हाथ पर सिगरेट से जलने का निशान था। इस बार औरत का चेहरा लाल पीला हुआ होता है। वो फिर से कोई बहाना बना देती है और बच्ची का तो हाथ ही टूटा होता है। Sam पुलिस को फोन लगाती है तो लड़की का बाप बाहर आ जाता है। जब वो Sam को जबरदस्ती रोकने की कोशिश करता है तो वो उसे थप्पड़ मार देती है। आदमी का चेहरा तो बच जाता है, लेकिन उसकी छाती पर जंगली जानवर के नाखूनों का घाव होता है। Adrian की लैब के मालिक मिचेल का बेटा बहुत बीमार होता है। वो घुल रहा होता है और अपने पैरों पर अब चल भी नहीं सकता। मिचेल बात को आगे बढ़ाने ही वाला होता है जब Sam का फोन आ जाता है, जो Adrian से जल्द से जल्द मिलना चाहती है। Sam Adrian को उस आदमी के घाव के बारे में बताती है और ये भी बताती है कि उसके हाथ में कुछ नहीं था। Adrian उसे विचलित नहीं करना चाहता और उसकी बात को रफा दफा कर देता है। उसका ध्यान भटकाने के लिए वो उसे प्यार भी करता है। Sam का ध्यान थोड़े समय के लिए भटक तो जाता है, लेकिन फिर उसे ऐसे लगने लगता है कि जैसे उसकी उंगलियों से बड़े बड़े नाखून निकल आए हों और इस बार उसने Adrian पर ही वार कर दिया था। मिचेल के बेटे की हालत बद से बदतर हो जाती है। उसकी बीवी उसे बताती है कि डॉक्टरों ने लगभग उसे जवाब ही दे दिया है। मिचेल कहता है कि उसके बेटे को कुछ नहीं होगा, उसने उसका इलाज ढूंढ लिया है। Adrian का सीनियर मिचेल को Adrian द्वारा बनाए हुए सेल्स को इस्तेमाल करने से मना करता है। वो कहता है कि सरकार ने उसे अब तक अप्रूव नहीं किया है। मिचेल कहता है कि उसके बेटे ईथन के पास बहुत कम समय है और Sam उनकी आंखों के सामने चल फिर रही है। Sam के बार बार शिकायत करने पर Adrian उसके सेल्स को एक बार फिर चेक करता है, जो परिस्थिति के अनुसार बदल जाते हैं। ये जानकर Sam खुश नहीं होती और Adrian से कहती है कि उसे उसे मरने के लिए छोड़ देना चाहिए था। दूसरी तरफ मिचेल के जिद करने पर वही सेल्स ईथन के शरीर में भी छोड़ दिए जाते हैं। Adrian Sam की समस्या समझता था और अब वो उसके सेल्स को स्टेबल करने के प्रयोग में लग जाता है। Adrian जानता है कि Sam के साथ जो भी हो रहा है वो ठीक नहीं हो रहा। वो अपनी परेशानी क्लोई से साझा कर रहा होता है जब Sam उन दोनों को एक बार फिर से साथ साथ देख लेती है और क्लोई को लेके परेशान होने लगती है। उसकी मानसिक परेशानी अब उसके शरीर पर दिखाई देने लगती है। घबराई हुई Sam बाथरूम में छुप जाती है। उसके शरीर का बदलाव उसे तकलीफ देने लगता है। उसकी आंखों का रंग बदल जाता है और दांत लंबे होने लगते हैं। वो एक विचित्र से जीव का रूप लेने लगती है और क्लोई के घर की तरफ निकल जाती है। थकी हुई क्लोई अपनी थकान को मिटाने के लिए घर पर शावर ले रही होती है। वो भद्दा जीव अब क्लोई के घर पहुंच जाता है। बाथरूम में क्लोई को भी किसी के घर के अंदर दाखिल होने का आभास हो जाता है। बाहर कमरे में उसे बदहवास Sam मिलती है। Adrian का नाम लेते ही वो चीखने लगती है। उसकी जीभ एक सांप जैसे जीव में बदल जाती है, जिसकी अलग अलग शाखाएं निकल आती हैं और क्लोई का गला जकड़ लेती हैं। क्लोई पास ही रखा लैंप उठा लेती है और उसके होल्डर से Sam की जीभ पर करंट लगा देती है। अचानक से Sam होश में आ जाती है और जानना चाहती है कि वो वहां कैसे पहुंची। वो क्लोई की ड्रेस लेकर वहां से भाग जाती है। दूसरी तरफ मिचेल का बेटा होश में आ जाता है और उसकी मां बहुत खुश होती है। एक राहगीर को Sam रास्ते पर गिरी हुई मिलती है। Sam की बुरी हालत देखकर वो उसे अपने घर ले जाती है। उसी दौरान क्लोई और Adrian भी Sam को ढूंढ रहे होते हैं। औरत Sam को अपने काउच पर सुला देती है और खुद अपने बेडरूम में सोने चली जाती है। काउच पर लेटी हुई Sam को क्लोई के घर पर हुई घटना याद आने लगती है। लिविंग रूम से अजीब सी आवाजें सुनकर वो औरत बाहर आ जाती है। Sam के शरीर में एक बार फिर से बदलाव आना शुरू हो जाता है। उसके हाथ से बड़े बड़े नाखून बाहर निकल आते हैं और वो उस औरत पर वार कर देती है। औरत मदद की गुहार लगाती है, लेकिन अब Sam रुकने का नाम ही नहीं लेती। उस औरत के घर के दरवाजे पर कोई खटखटाने लगता है और सहमी हुई Sam वहां से भाग निकलती है। उसे ढूंढते हुए Adrian और क्लोई उसे एक फुटपाथ पर गिरा हुआ पाते हैं। ईथन की जांच करने पर पाया जाता है कि वो पूरी तरह से ठीक हो गया है। Adrian का सीनियर कुछ और टेस्ट के लिए ईथन का ब्लड सैंपल लेना चाहता है। सिरिंज को देखकर ईथन बौखला जाता है। उसका हाथ भी सांप जैसे एक जीव का आकार ले लेता है। मिचेल पास ही रखे सर्जिकल नाइफ से उसकी उंगलियां काट देता है। फर्श पर पड़ी हुई कटी हुई उंगली सांप की तरह रेंगने लगती है। अब ईथन की मां मिचेल से जानना चाहती है कि उसने उनके बेटे को क्या बना दिया है। मिचेल के पास इसका कोई जवाब नहीं होता। मिचेल डॉक्टर एडवर्ड पर चढ़ने की कोशिश करता है तो वो उसे याद दिलाता है उसने उसे वो सेल्स इस्तेमाल करने से मना किया था। इस समस्या से निपटने के लिए मिचेल अपने सिक्योरिटी ऑफिसर को भी बुला लेता है। सिक्योरिटी ऑफिसर Adrian के घर चोरों की तरह घुस जाता है, लेकिन सोती हुई Sam को उसकी भनक लग जाती है। लिविंग रूम में आवाजें सुनकर Adrian बाहर आ जाता है, जहां सिक्योरिटी ऑफिसर जमीन पर लहूलुहान पड़ा होता है और उसके सामने Sam एक विचित्र सा जीव बने खड़ी होती है। Adrian ने एंटीडोट पर काम शुरू कर दिया था। Sam उसकी तरफ बढ़ती है और मौका मिलते ही Adrian उसे एंटीडोट लगा देता है। Adrian Sam को एक खुफिया गराज में ले जाता है। फोन करने पर क्लोई Adrian को बताती है कि ईथन एकदम ठीक ठाक हो गया है। उन दोनों को शक हो जाता है कि मिचेल ने उनकी सेल थेरेपी ईथन पर इस्तेमाल की है। अपने बेटे को बचाने के लिए मिचेल को Adrian की जरूरत होती है और वो अच्छी तरह से जानता है कि क्लोई ही उसे ईथन तक पहुंचा सकती है। गराज में Adrian ने Sam को जंजीरों से बांध रखा होता है। Sam उसे अपने प्यार का वास्ता देती है। Adrian जानता है कि वो जो भी कर रहा है वो Sam के लिए जरूरी है। वो Sam को विश्वास दिलाने की कोशिश करता है कि वो जो भी कर रहा है उसके भले के लिए कर रहा है। मिचेल अब किसी भी हालत में Adrian का पता जानना चाहता है। क्लोई अनजान बनती है तो वो उसे ईथन की कटी हुई उंगली दिखाता है, जो अब भी एक सांप की तरह रेंग रही होती है। वो उस रेंगते हुए जीव को उसके मुंह में ठूसना चाहते हैं। अब क्लोई टूट जाती है। क्लोई मिचेल को बताती है कि उन्होंने जो भी किया अब उसे बदला नहीं जा सकता था और वो सच में Adrian का पता नहीं जानती। ये सुनकर मिचेल बहुत निराश होता है। इंजेक्शन लगने के बाद Sam जो भी बड़बड़ाती है Adrian उसे रिकॉर्ड करता रहता है। उन रिकॉर्डिंग्स को सुनते हुए Adrian को एहसास होता है कि Sam को अब अपनी शक्ल भी याद नहीं। उसके अंदर का जीव उसके पहले के व्यक्तित्व को भूलता जा रहा था। इस बार जब वो गराज में जाता है तो Sam अपनी जगह पर नहीं होती। Adrian Sam को उसकी पुरानी तस्वीर दिखाना चाहता है। अब Sam बाहर आके कहती है कि वो भूल चुकी है कि वो कैसी दिखती थी। Sam का शरीर एक बार फिर से बदलने लगा था और वो Adrian को अपने पास बुलाती है। Adrian के मना करने पर वो वहां से भागने की कोशिश करती है। Adrian उसके पीछे भागकर उसे जकड़ लेता है और Sam का नया रूप देखता है। Sam फिर से उस भयंकर जीव में बदलने लगती है और Adrian को जकड़ने लगती है। Adrian उससे अपनी फोटो देखने की भीख मांगता है। उस फोटो को देखते ही Sam के अंदर ठहराव सा आ जाता है और वो एक बार फिर से पुरानी Sam बन जाती है। Adrian समझ जाता है कि उसे Sam की पुरानी यादों को हरा करना होगा। यही उसका उपचार था। मिचेल अपनी थकी हुई बीवी को आराम करने के लिए कहता है और अपनी सेक्रेटरी जेसिका को ईथेन की निगरानी करने के लिए। Sam को शांत रखने के लिए Adrian को कुछ दवाइयों की जरूरत होती है और वो क्लोई को वो दवाइयां लाने के लिए कहता है। दूसरी तरफ जेसिका को देखकर ईथन को एक बार फिर से दौरा पड़ जाता है। उसकी उंगलियां फिर से सांप जैसा आकार ले लेती हैं और सामने बैठी हुई जेसिका के शरीर में प्रवेश कर जाती हैं और कुछ ही देर में जेसिका के मुंह से बाहर आ जाती हैं। मिचेल दवाइयां लेकर Adrian के पास पहुंच जाती है, जो उसे बाहर खड़े रहने को ही कहता है। क्लोई Sam को बंधा हुआ देख लेती है और Adrian से गुजारिश करती है कि वो Sam का ख्याल रखे। क्लोई के जरिए मिचेल को Adrian का पता चल जाता है। Sam को अपनी बीती हुई जिंदगी याद दिलाने के लिए Adrian उसके सामने उसका वीडियो प्ले करता है। Sam के अंदर का जीव सक्रिय होने लगता है, लेकिन Adrian भी अपनी कोशिश छोड़ता नहीं। देखते ही देखते Sam का चेहरा बदलने लगता है। मिचेल जानता है कि Adrian अपनी बीवी को बचाने की कोशिश कर रहा है और वो चाहता है कि ठीक उसी तरह Adrian उसके बेटे को भी बचाए। Adrian Sam से कहता है कि वो अपने आप को समझाए कि वीडियो वाली लड़की वो ही है। वो Sam से ये दोहराने के लिए कहता है बार बार, और कुछ ही देर में सचमुच Sam फिर से अपने पुराने अस्तित्व में लौट आती है। मिचेल अपने बेटे को ठीक करने के लिए Adrian के गराज तक पहुंच जाता है। नया सिक्योरिटी ऑफिसर ईथेन को शांत करने के लिए क्लोई को उसे इंजेक्शन लगाने को कहता है, लेकिन क्लोई सिर्फ उसका नाटक करती है। अंदर Sam Adrian से पहले आने वाले कदमों की आहट सुन लेती है और अब फिर से एक बार उसकी आवाज बदलने लगती है, यानी कि आते हुए खतरे को देखकर उसमें बदलाव आने लगते हैं। एडवर्ड अपने साथ ब्लो टॉर्च भी लेकर आया था। Sam को छुपाकर Adrian उनके सामने आ जाता है। छुपी हुई Sam उनकी सारी बातें सुन सकती है। मिचेल कहता है कि उसे उसके बेटे को भी ठीक करना होगा।
Adrian कहता है उसे Sam के पूरे इलाज के लिए रुकना चाहिए। जब Adrian मानता नहीं तो मिचेल उस पर जोर जबरदस्ती इस्तेमाल करता है और एडवर्ड को समंथा को ढूंढने के लिए कहता है। आखिरकार एडवर्ड Sam को ढूंढ ही लेता है और उसे देखते ही उस पर ब्लो टॉर्च से हमला करने लगता है। Sam की चीखें चारों दिशाओं में गूंजने लगती हैं। जब एडवर्ड उसे एक कोने में घेर लेता है तो Sam अपने नए रूप में आ जाती है, जिसे देखकर एडवर्ड के होश उड़ जाते हैं। इस बार Sam का सबसे भयंकर रूप उनके सामने आता है। सिक्योरिटी ऑफिसर की गोलियों का भी उस पर कोई असर नहीं पड़ता। वो सिक्योरिटी ऑफिसर की जुबान ही उसके मुंह से बाहर खींच लेती है। इंजेक्शन ना लगने की वजह से ईथन भी फिर से एक बार भयंकर जीव बन जाता है। मौका मिलते ही एडवर्ड फिर से Sam पर ब्लो टॉर्च से हमला करने लगता है। क्लोई मिचेल को इथेन की बिगड़ती हुई हालत के बारे में बता देती है। Adrian और क्लोई एडवर्ड को रोकने में कामयाब हो जाते हैं। क्लोई को देखकर Sam एक बार फिर से पागल हो जाती है और उसकी तरफ दौड़ने लगती है, लेकिन Adrian उसके रास्ते में आ जाता है। बाहर ईथन सिक्योरिटी ऑफिसर और अपनी मां दोनों को खत्म कर चुका होता है। मिचेल को भी मारकर वो अंदर चला जाता है और Sam से लड़ने लगता है। Adrian की मदद से Sam ईथन पर काबू पा लेती है, लेकिन अपने आप को शीशे में देखकर विलाप करने लगती है और Adrian से मुंह छुपाकर वहां से भाग जाती है। Adrian इथेन को ब्लोटॉर्च से जला देता है, जिसके बाद वो Sam के पीछे जाता है। अंदर उसे ना तो Sam मिलती है ना जीव। उनकी जगह कोने में एक कोश होता है जिसके अंदर कुछ धड़क रहा होता है, उसी तरह जिस तरह कोकून के अंदर रेशम का कीड़ा छुपा होता है। Adrian उस कोकून के गर्भ से Sam को बाहर निकाल लेता है और ऐसा लगता है मानो Sam का पुनर्जन्म हो गया हो। Sam Adrian से जानना चाहती है कि क्या वो अब भी एक इंसान है। Adrian कहता है वो सिर्फ Sam है। कहानी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।